सभी को ढेर सारा प्रेम। इस मैं एक वीडियो बनाना जा रहा हूँ, जिसमें मैं आपको prem kee mahima का वर्णन करूँगा। इस prem kee mahima का वर्णन इसलिए ज़रूरी है कि मुझे खुद नहीं मालूम था कि प्रेम क्या है और ये प्रेम ऐसा कर सकता है, ये उससे बड़ी बात है। मुझे इसके बारे में ठीक से जानकारी नहीं थी, पर अब कुछ कुछ जानकारी हो गई है। शायद इसीलिए राधा कृष्ण अमर हैं, क्योंकि उनका प्रेम अमर था <clears throat> और वो एक डिवाइन किस्म का लव था जिसमें डिविनिटी होती है, जिसमें आनंद होता है। शायद शरीर से, शरीर की चाहत या शरीर से बाहर आत्मा हो जाता है आदमी, कुछ ऐसा है वो आत्मिक प्रेम जिसे कह सकते हैं, और जिसका आनंद है, जिसमें सब कुछ मैं ही हो जाता हूँ या वो ही हो जाती है, मेरी प्रेमिका या प्रेमी ही सब जगह दिखाई देता है, कुछ ऐसा आत्मिक प्रेम। इसकी महिमा अनंत है। कबीर से लेके ओशो तक सब प्रेम ही प्रेम गा रहे हैं। रामायण में तुलसी भी यही गा रहे हैं कि राम ही केवल प्रेम प्यारा। अब प्रेम ही सब जगह व्याख्यान हो रही है और कबीर कह रहा है कि ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। ये प्रेम का ढाई अक्षर बड़ा टेढ़ा है, क्योंकि प और प को लिखोगे तो प्रे और उसमें कटा हुआ और प्रेमा थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है ज़रूर। There is obviously some difficulty in this love. Okay, it's not so easy to do, I hope. और ये करने में इतना आसान नहीं प्रतीत हो रहा है मेरे ख्याल से, इसीलिए मैं ऐसा सोचता हूँ कि क्यों ना हम कुछ इसके ही बारे में और जानकारी प्राप्त करें। आखिर प्रेम क्या है? प्रेम कुछ ऐसा होता है <clears throat> जो कि प्रेम आवश्यक क्यों है? प्रेम इसलिए आवश्यक है क्योंकि ये हमें शारीरिक स्तर से उठा करके एक हमारे मानसिक स्तर को और उठाता है और इसको एक हायर लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस पे ले जाता है। ठीक है, प्रेम इसलिए ज़रूरी है। <clears throat> मैंने अपने जीवन के कई साल सिर्फ प्रेम ही करने में बिता दिए। मुझे लगता है बीस इक्कीस साल ऐसे ही बीत गए मेरे जीवन के, अभी भी ऐसे ही चल रहा है। ठीक है, <clears throat> तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी शादी क्यों नहीं होती आखिर, क्योंकि शादी से शायद प्रेम कम हो जाता होगा। वैसे ऐसा कुछ नहीं है। प्रेम मगन हो जाना चाहिए। जैसे मान लीजिए एक <clears throat> प्रेमिका है, वो अपने प्रेमी के ख्याल में इतना खो गई है, इतना खो गई है कि उसे बस हर जगह प्रेमी ही नज़र आने लगे, तो काम ख़त्म हो गया। तो तुम उस हायर लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस पे ऑटोमेटिकली पहुंच गए, क्योंकि तुम्हें सब जगह एक ही दिखाई देने लग जाता है। तो इस तरीके का प्रेम हमें चाहिए और इस तरीके का prem की प्राप्ति के, इसलिए इस, इसलिए हम कह सकते हैं कि prem kee mahima है, और इसीलिए तुम्हें prem kee mahima को गाना पड़ेगा। और इसीलिए सारे लोग प्रेम करो, प्रेम करो, चाहे जिससे भी प्रेम करो, चिड़िया से प्रेम करो, कबूतर से प्रेम करो, चाहे जिससे भी प्रेम करो, इंसानों से करो, पर प्रेम ही करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक ज़रूरी चीज़ है। प्रेम तुम्हारे अंदर तुमको भर देता है। समझने का प्रयास करो, ये तुमको भर देगा। ये तुम्हें इतना भर देगा कि तुम बिल्कुल टोटल हो जाओगे, कंप्लीट हो जाओगे और तुम उस परमेश्वर के करीब हो जाते हो, क्योंकि ये सब दिल का मामला होता है, इसमें दिमाग नहीं होता है। ये बात याद रखना, यहाँ सारा मामला दिल का है, पर तुम सारी चीज़ें दिमाग से सोचते हो, इसीलिए प्रेम भी दिमाग लगा लगा के कर रहे हो। ऐसा करूँगा कहीं ऐसा ना हो जाए, ऐसा करूँगा तो ऐसा ना हो जाए, इसीलिए वो मिल नहीं पा रहा है। और आजकल के ज़माने की तो बात ही क्या कहनी, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आता। इस ज़माने में प्रेम से कोई कुछ प्राप्त भी कर पाएगा? यहाँ तो बस सेक्स का ही बोलबाला हर तरफ मजा मचा हुआ है, हुजूम मचा हुआ है कि बस मुझे तो सेक्स करना है, चाहे जैसे भी कर ले। तो अब <clears throat> ऐसी परिस्थिति में अब तुम कैसे पाओगे, ये तुम्हारा भाई समस्या है, इसको तुम अपने आप निपटाओ। लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगा तुमसे कि प्रेम आवश्यक है जीवन में। अब ये दे नहीं रहा है परमेश्वर किसी को, क्योंकि उससे उसके पास पहुंचने का एक वही मार्ग है ये, क्योंकि प्रेम ही वो मार्ग है, मैं तुमसे कहता हूँ, समझे? प्रेम क्या है? प्रेम, प्रेम एक मार्ग है जो कि परमेश्वर तक पहुंचाता है। इसीलिए ये थोड़ा कठिन है, ठीक है, ये थोड़ा कठिन और थोड़ा दर्द है इसमें, ऐसा नहीं है। विच्छोह ज़्यादा है प्रेम में, मिलन कम है। विच्छोह जो हृदय को द्वार को खोले, जो इनके कपाटों को खोल दे, वो वाल वो है तो थोड़ा दर्द होता है तो कपाट खोलते हैं। तो अगर ज़्यादा हुआ तो ज़्यादा द्वार खुल जाएंगे, तो देख पाओगे, सुन पाओगे कि क्या है ये सब, पहुंच जाओगे, द्वार दिख जाएगा और चले जाओगे जहाँ से आए हो, और नहीं तो मर जाओगे। केवल प्रेम ही ऐसी चीज़ है जो अमर कर सकती है। मैं तुमसे फिर कहता हूँ, प्रेम से ही अमरता प्राप्त की जा सकती है, और कोई साधन मुझे यहाँ दिखाई नहीं देता जो अमरता को प्राप्त कर सके। विज्ञान ने इतनी तरक्की कर ली, हमने पता नहीं कौन सी तरक्की कर ली, मुझे तो ये सब कुछ समझ में ही नहीं आया। मुझे तो बस यही समझ में आया है कि ये प्रेम ही है जो अमर कर सकता है। Immortality can only be gained through love, okay, because it is going to open the doors of heavens. चाहे जीसस हो, whether it is Jesus, whether it is anybody, okay, <clears throat> पैगंबर, they all say love. कोई हो, देख लो, कोई भी संत उठा लो, कोई ये नहीं कहेगा प्रेम ना करो, सब कहेंगे प्रेम ही करो, बस वही एक मार्ग है। तो ऐसे इन्होंने एक प्रेम मार्ग की शाखा का निर्माण भी किया था। तो प्रेम दिल के द्वार खोल के भक्ति रस का श्रावण कर सकता है, ज्ञान का श्रावण कर सकता है, ध्यान का श्रावण कर सकता है। कुछ करने की और आवश्यकता बचती ही नहीं है, सारे योग पूर्ण करता है, समझे? इसीलिए महत्वपूर्ण है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि तुम्हें प्रेम हो जाए, और एक बार हो गया तो फिर दोबारा कुछ और नहीं हो जाएगा।
चलो फिर, ठीक है, thank you.